नमशकार दोस्तो हमारी YouTube चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है पचास लोगों की पत्री निकाल दी अनभव स्री रमाकांथ परिमार्जी का दोस्तो एक अनभव जो हमको स्री रमाकांथ परिमार्जी ने जो कानपुर उत्थर परदेश में रहते हैं आप सब लोगों तक पहुचानी के लिए काहा है इन्होंने अनेक लोगों की पत्री सही कर दी तो आईए दोस्तों जानते हैं इनके प्रियोग के बारे में और उसके बारे में भी जानते हैं कि हमने इनका प्रियोग कुछ लोगों पर अजमाया और उसका रजैल्ट क्या हुआ दोस्तो एक अनभव जो आप लोगों से मैं सेर करना चाहता हूँ जिसको रमाकान जी ने हमें भीजा था पत्त्री की दवा जिससे काफी लोगों को फाइदा हुआ जिससे पत्त्री रेत बनकर मुत्र के साथ निकल जाती है और चाहि छानने वाली छनी से मुत्र को छानने से हम इस रेत को देख सकती है दोस्तो उनके इस प्रियोग को हमने भी करीब साथ लोगों पर अजमाया साथ लोगों को यह दुआई करवाई तो उसमें से चालिस लोगों को एक बार में ही ठीक हो गई और 10 लोगों को दूसरी बार यह है परियोग करना पड़ा मगर करीब 10 लोगों को 3-4 बार में भी कोई फाइदा नहीं हुआ कहने का भाव यह है कि हमने 60 लोगों पर इस नुस्खे को अजमाया और उसमें से 50 लोगों को बहुत अधिक फाइदा हुआ तो आएए दोस्तों जानते हैं रमा कांत प्रमार जी के इस परियोग के बारे में इसके लिए जो अवसक समगरी चाहिए वह चाहिए पत्थर चट जिसको पकान बेद भी कहते हैं इसके 12-15 पत्ते ये पोदा आपको किसी भी पंसारी या नरसरी से मिल जाएगा या मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा वहाँ से भी आप इसको बाय कर सकते हैं दोसरा उसदी चाहिए इसके लिए जवाखार 15-20 क्रम ये किसी अच्छे विसवने पंसारी से ही लीजिए क्योंकि इसमें मिलावट भी आती है परियोग की सफलता के लिए उच्छ कोटी की जवाखार चाहिए असली जवाखार क्रीब रेत के रंका होता है मैं इसका भी नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा आप वहाँ से इसको बाय कर सकते हैं तो आईजे दोस्तों अब जानते हैं इस नुस्खे के परियोग की विदी पत्थर चट के पत्तों को अच्छे से धोकर मिक्सर में डाले और उसमें एक गिलास पानी और जवाखार भी डाले फिर मिक्सर में करीब 4-5 मिन तक उन्हें अच्छे से क्रेस कर ले अब इसमें 7 गिलास पानी और डालीजी अब इसको अच्छे से मिक्स करके कांच के बरतन में भर लीजी इसको आपको चानना नहीं है ऐसे ही इस्तमाल करना है अभी आपके पास 8 गिलास लिक्विड है एक दिन में चार गिलास आपको पीने हैं चार घंटे के अंतर में एक गिलास आपको पीना है पर दिन में आपको सिरफ चार गिलास पीने हैं और बाकी के चार गिलास हमने टोटल आठ गिलास बनाई थे चार गिलास आपको पहले दिन और चार गिलास आपको अगले दिन पीने हैं और हर बार छन्नी से आप अपना मूतर छाने, आपको रेत जैसे कन दिखाई देंगे, जो इस परियोग के सफल होने की और इसारा करेंगे। इस परियोग के एक हपते के बाद आप दोबारा से पथरी के लिए जाच करवाएं। यदि थोड़ी पथरी रह गई हो, तो एक हपते या पंदरा दिनों के बाद फिर से यह परियोग करें। इस परियोग से 80% केसिज में पथरी कितनी भी बड़ी हो, वो निकल जाती हैं। जाद तर केसों में इस परियोग के बाद ओप्रेशन करवाने की नोबत नहीं आती है। अब जानते हैं पथर चट के बारे में। दोस्तो आप इसके नामों के बारे में जाना चाहेंगे कि आपके एरिये में इसको किस नाम से जानते हैं। संस्कृत में इसका नाम है पर्ण बीज, हेम साकर, हिंदी में इसको कहते हैं पत्थर चटम, पत्थर चूर, पत्थर चट, पासान भीद, पाखान भीद, और बंगाली में इसको कहते हैं कोप्टट, और पत्थर पुची, तेलगु में इसको कहते हैं राना पला, और तमिल मे इसको कहते हैं रूना कली यह पोदा सधानतल लोग घरों में सोभा बढ़ाने के लिए गमलों में ही लगाते थे हैं यह हर जगे उपलब्ध हैं और किसी भी नरसरी से असानी से आपको मिल जाएगा इस पोदे की कीमत भी आधिक नहीं होती और यह कलम लगाने से ही फूट पड़ता है यह गमलों में तो क्या? यह पत्त्रों के बीच में भी निकलाता है जैसर्ब मुत्तर मारगी नहीं बलकि पितास्य की पत्त्री को निकालने में भी सक्सब है इसको अनेक उस्द्य प्रयोगों में परियोग किया जाता है सरीर में कहीं गांट बन जाए और उसका मुहू ना बन रहा हो तो उस जिगह इस पत्ते को थोड़ा गरम करके बांग दे कुछी दिनों में चाहे वो श्तन की गांठ हो या सरीर के किसी और अंकी गांठ हो उसका भी मुहू बन जाता है ऐसा गजब का ये पोदा है और उसके बहुत सारे औस्तिय प्रयोग भी है हमने पहले भी पत्थर चट के बारे में वीडियो बनाई है तो दोस्तों यदि आप आपका रिलेटिव जानकर कोई भी पत्थरी की समस्य से परिसान है तो उसको इस वीडियो को टैग जरूर करें ताकि वो भी अपनी लिए इस नुस्खे का अपना कर इस नुस्खे का प्रियो करके अपनी पत्थरी की समस्य से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पास के तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छे लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो